ठंडी के मौसम में पक्षियों के लिए भोजन की खोज एक बड़ा मुश्किल काम था। चिड़िया, मिट्ठू तोता और कबूतर उड़ते हुए मैदान में जाते हैं, मगर वहाँ तो हर तरफ बर्फ ही बर्फ थी। चिड़िया, यहाँ तो कुछ भी नहीं है, हर तरफ बर्फ ही बर्फ है। जो दाना था वो तो बर्फ तले दब गया। मिट्ठू भैया, आप चिंता ना करें, हमें कहीं ना कहीं से भोजन मिल ही जाएगा।
अगर जिंदा रहे तो फिर ही ना, चलो थोड़ा और आगे जाते हैं।
फिर वो सब वहाँ से आगे बढ़ते हैं। पहाड़ों के पास एक बेल थी। उस बेल पर एक बड़ा फल लगा हुआ था जो आधा लाल और आधा काले रंग का था।
ये कैसा फल है, आधा लाल और आधा काला? चिड़िया, क्या ये फल खाने लायक है या फिर कोई जहरीला फल होगा?
मैंने तो पहली बार इस तरह का फल देखा है, मुझे इस फल के बारे में कोई जानकारी नहीं है। फिर वहाँ एक बूढ़ी फाख्ता आ जाती है। वो सब उसे आवाज देते हैं। माँ जी, ये कैसा फल है, आधा लाल और आधा काला, क्या ये फल हम खा सकते हैं?
बच्चों, ये फल कोई जादुई फल है, इसका लाल हिस्सा आप खा सकते हो, मगर काला हिस्सा जहर वाला है।
ये सुनकर वो सब बहुत खुश होते हैं। भोजन की समस्या तो हुई दूर, अब हम हर रोज इसी फल का कुछ लाल हिस्सा खा लिया करेंगे।
ये बड़ा फल खाकर हम सबका पेट भर जाएगा।
फिर वो सब उस फल का लाल वाला हिस्सा खाने लगते हैं। वो हैरान थे, वो जितना भी फल खाते थे फल खत्म ही नहीं हो रहा था। सब पक्षी पेट भर के वो फल खाते हैं। कौवा और कौवी भी भोजन की खोज करते करते वहाँ आ जाते हैं।
पक्षियों, आप सब यहाँ फल खा रहे हो और हम दोनों पति पत्नी भूख से मर रहे हैं।
गोरी बहन, ये एक जादुई फल है, इसका लाल हिस्सा खाने लायक है, मगर काला हिस्सा जो भी पक्षी खाएगा वो मर जाएगा। चिड़िया, कबूतर और तोता वहाँ से चले जाते हैं।
गोरी, ये फल तो बहुत स्वादिष्ट है।
कालू, क्या मैं ये काला फल भी खाकर देखूं, इसका कैसा स्वाद है?
ना ना गोरी, ऐसा ना करना, ये हिस्सा जहरीला है, चिड़िया ने बताया था ना, क्या तुम भूल गई हो?
वो दोनों फल खाकर वहाँ से चले जाते हैं। रात हो जाती है, कौवा सो जाता है, मगर लालची कौवी तो उसी फल के बारे में सोचे जा रही थी। अगर लाल वाला फल इतना स्वादिष्ट है तो वो काले वाला कितना स्वादिष्ट होगा। मैं खाऊंगी, मैं वो फल जरूर खाऊंगी। गोरी कौवी आधी रात को घर से निकलती है। वो तेजी से उड़ती हुई पहाड़ों के पास उस बेल के पास पहुंच जाती है। सब झूठ बोल रहे हैं, मैं तो ये काले वाला हिस्सा खाऊंगी इस फल का। फिर गोरी कौवी उस फल का वो काला हिस्सा खा लेती है। वो फल खाते ही गोरी वहाँ गिर जाती है।
सुबह हो जाती है।
ये गोरी कहाँ गई? रात को तो घर में ही सोई थी।
फिर कौवा चिड़िया के पास जाता है।
चिड़िया चिड़िया, मेरी पत्नी गोरी घर में नहीं है, क्या तुमने उसे देखा है?
नहीं कौवे भैया, मैं तो अभी अभी सोकर उठी हूँ।
वो कहाँ जा सकती है?
जब पहाड़ों के पास बेल से वो फल खाने पक्षी वहाँ जाते हैं तो गोरी को वहाँ गिरा हुआ देखकर हैरान हो जाते हैं। कोई कौवे को बताए, वो गोरी को ढूंढ रहा था और गोरी यहाँ है।
ये ज़िंदा है मगर बेहोश है, जहर का असर है शायद, इसने ये जहरीला फल खा लिया है।
कौवा भी वहाँ आ जाता है। अपनी पत्नी को ऐसी हालत में देखकर कालू कौवा रोने लग जाता है।
गोरी, ये तुमने क्या कर दिया? तुमने क्यों ये जहरीला फल खाया था? अब मैं कहाँ से लूँगा अपनी गोरी कौवी पत्नी जी को? आहा।
कौवे, ये ज़िंदा है, हमें जल्दी से बुलबुल डॉक्टर को लाना होगा, गोरी बच सकती है। फिर कौवा और चिड़िया जल्दी से बुलबुल के पास जाते हैं।
दुष्ट कौवे, भाग जाओ यहाँ से, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊँगी। जब भी तुम दवा लेते हो मुझे पैसे नहीं देते हो। बुलबुल बुलबुल, मेरी पत्नी, मेरी पत्नी मर जाएगी।
बुलबुल बहन, आप जल्दी से हमारे साथ आएं, गोरी की दवा के पैसे मैं दे दूंगी। फिर बुलबुल अपना बॉक्स लेकर उनके साथ जाती है। बुलबुल एक दवा के दो कतरे गोरी के मुंह में डालती है। थोड़ी देर बाद गोरी कौवी आंखें खोलती है।
वो काला फल बहुत स्वादिष्ट था, सच में वो काले वाला फल बहुत स्वादिष्ट था।
ये सुनकर सब पक्षी हंसने लग जाते हैं।
अगर दोबारा वो फल खाया तो हम में से कोई भी तुम्हें बचाने नहीं आएगा। मैं फल के उस हिस्से का स्वाद कभी नहीं भूल सकती।
ऐसा कहते हुए गोरी कौवी फिर से वो काला फल खा लेती है और वहीं मर जाती है। उसके लालच ने उसे मार दिया था। शायद ही कोई गोरी कौवी जैसा लालची पूरे जंगल में होगा जो एक फल की खातिर अपनी जान भी दे सकती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद। हर रोज की तरह कुकू जब शाम को घर आता है तो अपनी मम्मा रानो चिड़िया से पूछता है,
मम्मा आज खाने में क्या है?
आज मैंने अपने बेटे के लिए आलू की भाजी बनाई है। बस ये सुनना था कि कुकू का मूड ऑफ हो जाता है। भैया, आलू की भाजी बहुत मजे की बनाई है मम्मा ने।
तो फिर तुम ही खाओ, मुझे आलू खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है।
कुकू बेटा, इसीलिए आप इतना कमजोर हो रहे हो। आलू बहुत पौष्टिक होते हैं, ये आपके लिए बहुत जरूरी हैं।
जो भी है मम्मा, मैं आलू नहीं खाऊंगा।
ऐसा कहते हुए कुकू पास में पड़े सूखे चनों के दाने खाने लगता है। मैं क्या करूं इस बच्चे का, बहुत तंग करता है। कुकू कोई भी खाने की चीज होती वो शौक से ना खाता, आलू खाने से तो उसकी जान जाती थी।
फिर दूसरे दिन मम्मा चिड़िया अपने बच्चों से कहती है, बच्चों चलो, आज कबूतर चाचा के घर दावत है हमारी, हम आज शाम का खाना कबूतर चाचा के घर खाएंगे। ये सुनकर बच्चे खुश हो जाते हैं और वो सब कबूतर चाचा के घर जाते हैं। बहुत दिनों बाद हम सब साथ बैठे हैं। क्या करूं लूसी, बच्चे छोटे हैं, काम से समय ही नहीं मिलता दूसरों से मिलने का।
आज मैं आपके लिए आलू पालक लाया था।
और मैंने बहुत मजे की आलू पालक की सब्जी बनाई है। भैया आलू पालक। मुस्कुराते हुए गुड़िया अपने भाई से ऐसे कहती है,
नहीं, मैं नहीं खाऊंगा आलू पालक, मुझे आलू पसंद नहीं है।
बेटा, किसी के घर जाकर ऐसे तो नहीं करते। नहीं नहीं चिड़िया, अगर कुकू को आलू पसंद नहीं है तो मैं इसे कुछ और दे देती हूँ। फिर वो सब आलू पालक की सब्जी से रोटी खाते हैं और कुकू के लिए लूसी फलों का हलवा ले आती है। शाम के खाने के बाद चिड़िया अपने बच्चों को साथ लेकर घर वापस निकलती है। रास्ते में जाते हुए गोरी कौवी चिड़िया को आवाज देती है,
चिड़िया चिड़िया मेरी बात सुने।
चिड़िया और उसके बच्चे रुक जाते हैं।
चिड़िया बहन, आप मेरे साथ मेरे घर चलें, मैं आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ।
बच्चों आप घर जाओ और मैं अभी आती हूँ। फिर बच्चे घर चले जाते हैं और चिड़िया गोरी कौवी के साथ उसके घर चली जाती है।
चिड़िया देखो, मैंने नई रेसिपी बनाई है आज, खाकर देखो कैसी है।
ये क्या है गोरी बहन, मुझे तो कुछ पता नहीं है।
खाकर देखो।
फिर चिड़िया वो चीज उठाकर खाती है। गोरी बहन, ये तो सच में बहुत स्वादिष्ट चीज है, ये है क्या?
ये आलू के फ्राइज हैं। मेरा बेटा भी तुम्हारे बेटे की तरह आलू नहीं खाता था, मगर जब मैंने आलू के फ्राइज बनाकर दिए तो जग्गू सारे ही खा गया।
तो फिर मैं भी अपने बेटे को आलू के फ्राइज बनाकर दूंगी।
हाँ,
इसीलिए तो मैंने आपको बुलाया है। दूसरे दिन चिड़िया कुछ आलू काटकर उनके लिए फ्राइज बनाती है। गुड़िया और कुकू नदी पर गए हुए थे।
गुड़िया बहन जल्दी घर चलें, मुझे बहुत भूख लगी है।
मम्मा तो आज आलू लेकर आई थी घर। आलू का नाम सुनकर कुकू रोने लग जाता है।
आज फिर आलू, कितने बुरे लगते हैं मुझे आलू।
जब बच्चे घर आते हैं तो मम्मा चिड़िया ने फ्राइज बना लिए थे। मम्मा ये क्या है, मैंने ये चीज पहली बार देखी है।
मम्मा मुझे भी दे, ये मैं भी खाऊंगा।
लो बच्चों, खाकर बताओ ये रेसिपी आपको कैसी लगी। कुकू और गुड़िया फ्राइज खाते हैं। टमाटर की केचप के साथ उन्हें फ्राइज बहुत स्वादिष्ट लगते हैं।
मम्मा ये क्या है, ये तो मैं रोज खाया करूंगा।
फिर हंसते हुए मम्मा चिड़िया कुकू से कहती है, ये आलू है बेटा, देखा आलू से कितनी मजे मजे की चीजें बनती हैं।
मम्मा सच?
हाँ बेटा, गुड़िया से पूछ लें, ये आलू ही हैं। फिर तो मैं रोज आलू खाया करूँगा। कुकू खुश हो जाता है और गुड़िया की प्लेट से उठाकर फ्राइज खाने लगता है। मम्मा चिड़िया अपने बेटे को खुश देखकर मुस्कुरा रही थी। मम्मा चिड़िया बहुत खुश थी कि उसके बेटे ने आलू तो खाए। प्यारे दोस्तों, आप में से फ्राइज किस किस को पसंद हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपका धन्यवाद।